हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। एप्पल ने दो अपडेट्स रिलीज किए हैं। एक है iOS 16.5 का डेवलपर Beta 2, जिसके बारे में आप सबसे ज्यादा बात करने वाला हूं मैं आज, और दूसरा है iOS 15.7.5 का। ये 15.7.5 कहां से आ गया, जब हम चल रहे हैं iOS 16 के ऊपर, ये आगे वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं 16.5 के डेवलपर Beta 2 के बारे में। तो यहाँ पे जो अपडेट का साइज है वो आया है 601.8 MB का, 601.8 MB का मेरे iPhone 14 प्लस के ऊपर। और अगर आप बेटा 1 चला रहे हो तो आपको 600 से लेके 650 MB के आसपास का Update size देखने मिलेगा। लेकिन अगर आप iOS 16.4.1, 16.4 या ऐसे कोई अपडेट से जा रहे हो इसके ऊपर डायरेक्टली, तो हो सकता है 5 GB का भी अपडेट आपको देखने मिल जाए। अपडेट करने से पहले यहाँ पे जो अवेलेबल फ्री स्पेस था मेरे 14 प्लस पे वो था 70 GB के आसपास का, और यहाँ पे अपडेट करने से पहले का build number था जिसके एंड में था ई, क्योंकि ये बेटा वर्जन है तो एंड में एक लेटर होता है। और अपडेट करने से पहले जो modem firmware नंबर था वो था 1.70.00। अपडेट करने के बाद अवेलेबल फ्री स्पेस यहाँ पे घट गई है। तो ये नया ट्रेंड चालू हुआ है आईफोन्स के अंदर, जहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस घट जाती है अपडेट करने के बाद। कभी-कभी पहले जो है बड़ा करती थी, लेकिन अब घटती है, लेकिन टेंशन लेने वाली बात नहीं है क्योंकि 2-3 दिन में वापस भी आ जाती है। लेकिन यहाँ पे अच्छा ये है कि जो अदर्स वाला स्टोरेज है, सिस्टम डेटा जो होता है, वो स्टोरेज को एप्पल ने यहाँ पे अच्छे से कंट्रोल कर लिया। अब यहाँ पे अपडेट के बाद का जो modem firmware नंबर है वो चेंज हो चुका है, 1.70.01 आ चुका है। तो यहाँ पे नेटवर्क रिलेटेड एप्पल ने कुछ फिक्सेस पुश किया होगा। और अपडेट के बाद का build number आप देखेंगे तो surprisingly that is also having E at the end. तो यहाँ पे ये जो लेटर है ई वाला, ये चीज बताता है कि बेटा वर्जन में अभी हम जो है बिगिनिंग फेज में है, बाद में धीरे धीरे करके जो है वो एक ही तरफ जाता है और बाद में लेटर हट जाता है। यहाँ पे फाइनल स्टेबल वर्जन हमको देखने मिल जाता है। अब इस अपडेट के अंदर एप्पल ने क्या चीज पुश किया है वो बता देता हूँ। उसके पहले ये बता दो कि जितने भी अपडेट्स आएंगे अब ये bug fixes रिलेटेड आएंगे, क्योंकि iOS 17 is around the corner, अभी आने वाला ही बहुत जल्दी। तो इस अपडेट के अंदर भी सेटिंग्स के अंदर सॉफ्टवेयर अपडेट में जब आप चले जाएंगे और यहाँ पे जाएंगे ऑटोमेटिक अपडेट्स के नीचे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको off developer beta public beta का ऑप्शन देखने मिलता है। बेटा प्रोफाइल की अब जरूरत हट चुकी है, यहाँ पे डायरेक्टली आपकी एप्पल आईडी जो है वो लिंक्ड है डेवलपर बेटा या पब्लिक बेटा वर्जन के साथ, जहाँ पे आपको जो डाउनलोड करना है यहाँ से आप सिलेक्ट करके डाउनलोड कर सकते हैं। स्टेबल करना है तो ऑफ करके आप इसको कर सकते हैं। जिन लोगों ने आईडी लिंक नहीं की है उनको ये चीज बताएगा नहीं। और अब ये चीज जो है जो वॉच ओएस है उसको अपडेट करने में भी एप्पल ने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो वॉच एप्लीकेशन के अंदर वो चीज देखने मिलेगी। मेरी वॉच इस वाले iPhone से पेयर्ड नहीं है इसलिए मैं यहाँ पे आपको नहीं बता पाऊंगा, लेकिन ये चीज भी यहाँ पे जो है आपको अवेलेबल करा दी है एप्पल ने। और सिमिलरली जो है मैक ओएस के लिए भी ये चीज आपको देखने मिलेगी, डेवलपर बेटा पब्लिक बेटा, ये सारी चीजें यहाँ पे आपको मिल जाएगी इवन फॉर मैक ओएस। अब यहाँ पे 16.5 का जो डेवलपर Beta 2 है इसके अंदर एप्पल ने एक चीज यहाँ पे नई लेके आया है कि आप जो आपका अपडेट है सॉफ्टवेयर अपडेट वो 50% से कम आपकी बैटरी रहेगी तब भी कर पाएंगे, और 20% तक अगर आपकी बैटरी है तब भी विदाउट चार्जर कनेक्ट किए जो है ये वाला अपडेट आप कर सकते हैं। तो फ्यूचर के जो अपडेट्स है एप्पल के वो इसके ऊपर बेस्ड रहेंगे शायद, जहां पे आपको चार्जर ढूंढते रहने की जरूरत नहीं होगी और आप डायरेक्टली अपडेट पे इसको लगा सकते हैं। एप्पल ने इसमें कुछ ना कुछ चेंजेस किया है जिसकी वजह से सेफली आप जो है 20% के ऊपर अगर आपकी बैटरी है तो आप अपडेट कर पाएंगे आपसे। इसी के साथ गाइस एयरपॉड्स के लिए भी एप्पल ने जो है नया अपडेट पुश किया है और ये अपडेट का जो नंबर है ये है five E one three three और आपके सभी एयरपॉड्स के ऊपर जो है ये आपको अपडेट देखने मिलेगा। और एयरपॉड्स को अपडेट कैसे करना है तो ऑटोमेटिकली हो जाते हैं, लेकिन अगर आपको मैनुअल पुश करना पड़े तो उस पर वीडियो मैं बना चुका हूँ, वो आप जरूर चेकआउट कर लेना। इसके बाद दोस्तों कुछ नए स्प्लैश स्क्रीन आपको देखने मिलेंगे। जैसे आप गेम सेंटर जब ओपन करेंगे तो what's new in game center करके आपको लिखा नजर आएगा, जहाँ पे एक्टिविटी विजिट जो है वो आप यूज कर सकते हो और एक्टिविटी एक्सेस के लिए भी यहाँ पे जो है एक बैनर दिया हुआ है ताकि आप क्विकली लेटेस्ट गेम की एक्टिविटी एक्सेस कर सकते हो। तो गेम खेलना है बहुत ज्यादा तो ये सारी चीजों में आप इंटरेस्टेड होना चाहिए। अब क्योंकि ये वाला अपडेट जो है ज्यादा कुछ नया लेके नहीं आ रहा है और इसमें बेसिक जो bug fixes वगैरह है वही एप्पल ने किया है, तो चलिए वो चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसके Release notes देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें जो नया फीचर है administrator in a home is now able to pair and add Matter accessories, वही चीज है। और इसमें रिजॉल्व इश्यूज के बारे में लिखा है कि मैनुअल सॉफ्टवेयर अपडेट अटेम्प्ट होता है मैटर एक्सेसरीज पे, वो इशू यहाँ पे सॉल्व हो गया है। एक्सेसरी पेयरिंग का इशू यहाँ पे सॉल्व हुआ है और सॉफ्टवेयर अपडेट जो है मैटर एक्सेसरीज के वो सॉल्व हो गए। तो बेसिकली आपके जो है पर्सनल काम का यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि मैटर एक्सेसरीज आप होम के साथ यूज नहीं कर रहे होंगे इंडिया में, लेकिन ये सारी चीजें जो है यहाँ पे और ज्यादा यहाँ पे जो अपडेट है ये वाला, इसके अंदर bug fixes के ऊपर ही एप्पल ने ध्यान दिया है। बाकी ओवरऑल जनरल परफॉर्मेंस तो ठीक ही है इस अपडेट का, यहाँ पे कुछ ज्यादा आपको फर्क देखने नहीं मिलेगा। और नया modem firmware आया है तो नेटवर्क रिलेटेड कुछ इशू होंगे आपके, तो यहाँ पे एप्पल ने जो है सॉल्व करने की कोशिश किया होगा इस वाले अपडेट में। लेकिन चेक करने के बाद हमको पता चलेगा, अभी तो अपडेट आया और इंस्टेंटली बताना जो है ये बहुत ही ज्यादा मुश्किल होता है, मुश्किल का नामुमकिन होता है। और कोई बता भी रहा है तो शायद फिर वो बात गलत भी हो सकती है। यहाँ पे हिस्ट्री में लेके चलता हूँ आपको, सीपीयू स्कोर चेकआउट कर लेते हैं सबसे पहले। तो इसके पहले का जो अपडेट आया था वो आया था 29 मार्च को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 16.5 का beta one, single core multi core का स्कोर था 1758 4637 और आज है 1737 और 4562, तो स्लाइटली कम हुआ है। बाद में हफ्ते भर बाद जब मैं इसको चेक करूंगा दो तीन दिन बाद, तब ये बढ़ जाएगा। सॉफ्टवेयर अपडेट इंस्टॉल करने के बाद ही हम चेक करते हैं, थोड़ा बहुत उन्नीस बीस का फर्क होता है, लेकिन यहाँ पे ज्यादा कोई मेजर फर्क नहीं है। और सेम चीज हम लोग अगर जीपीयू में देखें तो यहाँ पे 29 मार्च का जो स्कोर था वो 12,808 था और आज का जो स्कोर है दैट इज 12,831। तो देख सकते हैं आप बहुत ही कम फर्क है, बड़ा ही है थोड़ा लेकिन फर्क कम है। तो ये उन्नीस बीस का फर्क यहाँ पे चलते रहता है, लेकिन ज्यादा कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अभी मैंने जो दूसरा रिव्यू वीडियो बनाया है जिसका आपको वीडियो शायद मिला होगा या इसके बाद मिलेगा, जिसके अंदर 14 प्रो मैक्स पे मैंने बेंचमार्क रन किए थे तो उसमें मल्टी कोर का स्कोर कम आया था, लेकिन जब रिव्यू के टाइम पे मैंने रन किया तो वो स्कोर जो है बढ़ के आया। तो ये चीज होती है, तो ज्यादा फिक्र करने की यहाँ पे जरूरत नहीं है आपको। iOS 16.5 developer beta 2 आपको अपडेट करना चाहिए नहीं करना चाहिए, अगर आप स्टेबल वर्जन पे तो कोई जरूरत नहीं है करने की, और बेटा वर्जन आप चला रहे हो तो अपडेट आगे कर सकते हैं क्योंकि इसमें कुछ फॉल्ट भी नजर नहीं आ रही फिलहाल। तो अब बात कर लेते हैं यहाँ पे iOS 15.7.5 की। ये कहां से आ गया अपडेट और ये किसके लिए आया है? तो ये आया है उन आईफोन्स के लिए जिनको iOS 16 नहीं मिला था, यानी कि iPhone 7, iPhone 7 plus, iPhone 6s, iPhone 6s plus. अब यहाँ पे ये एप्पल की जो है खूबसूरती है कि अपने पुराने फोन्स को भी ये सॉफ्टवेयर अपडेट देते रहता है और जो इंपॉर्टेंट सिक्योरिटी अपडेट्स है जो रिकमेंडेड है सारे यूजर्स के लिए और आपके फोन की सेफ्टी के लिए वो यहाँ पे पुश करता है। भले iOS 16 सपोर्टेड नहीं है, उसके नए फीचर्स इन फोन के अंदर सपोर्टेड नहीं है, लेकिन आपकी सिक्योरिटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है और सारे एप्लीकेशन भी जो है इनके अंदर सही तरीके से काम करे। तो पुराना भी अगर आप iPhone ले लेते हो सेकंड हैंड के अंदर तो आपको यहाँ पे इशू नहीं आता है। एप्पल की ये बात जो है मुझे सबसे अच्छी लगती है। और यहाँ पे क्या कुछ नया है तो ये सारी चीजें iOS 15 में जो नई है वो लिखी हुई है यहाँ पे, लेकिन जो बेसिक चीज है वो यही है कि यहाँ पे इंपॉर्टेंट सिक्योरिटी फिक्सेस एप्पल ने पुश किया है। इनमें से कोई फोन अगर आप चला रहे हो और वल्नरेबिलिटीज के लिए आप डर रहे हो, जो भी है, तो एप्पल ने यहाँ पे उनको फिक्स कर दिया, इस बात का ध्यान रखना और ये भी अपडेट आपको कर ही लेना चाहिए। तो ये थी कहानी इन दोनों अपडेट्स की गाइस, जो कि था iOS 16.5 का डेवलपर Beta 2 और iOS 15.7.5 का स्टेबल वर्जन। आप बताइए आप इनमें से कौन सा फोन चला रहे हैं, नया चला रहे हैं, पुराना चला रहे हैं, बेटा वर्जन चला रहे हैं, iOS 15 चला रहे हैं, iOS 16 चला रहे हैं, जो भी आप सोचते हैं नीचे कमेंट में लिख के मुझे जरूर बताइए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.